Hello everyone, the political master में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, class 9th और Class 11th में जिन भी छात्रों की इस बार कंपार्टमेंट आई थी, उन सभी छात्रों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है, बहुत महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन दोस्तों जारी किया गया है DOE यानी डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के द्वारा। दोस्तों जी हाँ दोस्तों, class 9th और 11वीं में जो भी छात्र कंपार्टमेंट आए थे उनके लिए इस नोटिफिकेशन में दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताई गई हैं जो जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। यदि आप तक ये नोटिफिकेशन अभी तक नहीं पहुंची है दोस्तों तो इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखें, इसे स्किप ना करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिए, आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों कि नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा के कंपार्टमेंट छात्रों के लिए जो निर्देश दिया गया है उस निर्देश की बात करें तो दोस्तों देखो, सबसे पहला पॉइंट क्या है कि 30 जून दोपहर 3 बजे से 5 बजे तक है ना प्रोजेक्ट प्रश्न दिए जाएंगे। यानी जो भी छात्र कंपार्टमेंट आए हैं उन सभी छात्रों को 30 जून दोपहर 3 बजे से 5 बजे तक जो है प्रोजेक्ट प्रश्न दिए जाएंगे। नंबर 2 नोटिफिकेशन क्या है दोस्तों, आप स्वयं विद्यालय ना आए, आपके माता पिता विद्यालय आकर प्रोजेक्ट ले ले। दोस्तों ये नोटिफिकेशन कहा गया है कि जो जो भी छात्र छात्रा जो है जिनकी कंपार्टमेंट आई है उन्हें स्कूल में नहीं जाना है, आपके पेरेंट्स स्कूल जाएंगे और उन्हें प्रोजेक्ट पेपर प्रश्न पत्र दे दिया जाएगा। क्लियर। तीसरा नोटिफिकेशन क्या है दोस्तों, तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसमें, आपको विषय अध्यापक द्वारा दिए गए प्रोजेक्ट पेपर जो है 5 जुलाई तक वापस विद्यालय में जमा करवाने हैं। जो भी प्रोजेक्ट दोस्तों आपको मिला है उस प्रोजेक्ट पेपर को करके 5 जुलाई तक आपको विद्यालय में वापस जमा करवाना है आपके विषय सब्जेक्ट के द्वारा, जिस भी विषय में आपके कंपार्टमेंट आएगी और उसी कंपार्टमेंट के जो विषय जो टीचर हैं वो आपको प्रोजेक्ट देंगे और उस प्रोजेक्ट को आपको करके 5 जुलाई तक सबमिट करना है। लास्ट डेट 5 जुलाई है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा सभी छात्र 5 जुलाई तक उत्तर अवश्य जमा कराएंगे। 5 जुलाई के पश्चात आपकी सीट जमा नहीं होगी। जो भी प्रोजेक्ट दोस्तों आपको दिया गया उसे अब 5 जुलाई तक हर हाल में एनी how 5 जुलाई तक जमा करना, उसके बाद कोई भी सीट आपकी जमा नहीं की जाएगी। यहाँ भी आपको बहुत तरीके से ध्यान रखना दोस्तों, ठीक है। चलिए और क्या क्या कहा गया है, नोट ध्यान, बहुत ध्यान देने की बात दोस्तों, यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है कि ध्यान दीजिए कि प्रोजेक्ट पेपर आपको स्वयं हल करना है। यहाँ यहाँ दोस्तों जो प्रोजेक्ट पेपर आपको दिया जाएगा उसे आपको स्वयं हल करना है, आप किसी दूसरे से नहीं करवाएं। ध्यान रखना, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया है कि आपको स्वयं हल करना है प्रोजेक्ट पेपर, ठीक है। आपके उत्तर लिखाई आपके पुराने पेपर से जांच की जाएगी। आपने जो उत्तर प्रोजेक्ट पेपर में लिखा है उस पेपर की जो हैंड राइटिंग है आपके पहले प्रश्न पत्र जो आपने एग्जाम स्कूल में दिया था उससे जांचा जाएगा। यदि आप आपकी उत्तर लिखाई आपके स्कूल में लिखाई से मैच नहीं खाती तो आपको 0 अंक दिए जाएंगे। ध्यान रखना, 0 अंक दिया जाएगा आपको, आपकी कॉपी जांची नहीं जाएगी, ठीक है। इसके अतिरिक्त आपके प्रोजेक्ट से संबंधित प्रश्न भी आपके विषय अध्यापक द्वारा पूछे जाएंगे। जो भी आपको प्रोजेक्ट मिलेगा दोस्तों उस प्रोजेक्ट से संबंधित प्रश्न भी आपसे पूछे जाएंगे। तो बेहतर यही होगा दोस्तों कि आप स्वयं उत्तर पुस्तिका को लिखें, अपने आप उसको पहले समझें फिर लिखना शुरू करें, ठीक है। यदि किसी भी स्तर पर यह लगता है कि प्रोजेक्ट पेपर आपने नहीं तैयार किया है तो आपको शून्य अंक दिया जाएगा। जी हाँ, दो जीरो जीरो अंक प्रदान किए जाएंगे, ठीक है, शून्य अंक प्रदान किया जाएगा। तो याद रखना ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताई गई हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों उत्तर लिखने के लिए क्या करना है, उत्तर लिखने के लिए आप रजिस्टर पेपर का प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ, सिंपल रजिस्टर पेपर का प्रयोग उत्तर पुस्तिका को लिखने के लिए आप कर सकते हैं। उत्तर लिखने से पहले आप पूरा प्रश्न ब्लैक पेन से, जो भी पूरा प्रश्न है दोस्तों, सॉरी हम आपको ना प्रश्न है, जो भी प्रश्न है दोस्तों उसे पूरा ब्लैक पेन से लिखना है, नीले पेन से नहीं करना है, ब्लैक पेन से प्रश्न लिखना है, ठीक है, नीले पेन से उत्तर लिखना है। तो पूरा प्रश्न जो है पहले ब्लैक पेन से लिखना है, फिर उत्तर को शुरू करना है। अपनी उत्तर पुस्तिका पर सेट नंबर अवश्य लिखें। जो भी प्रोजेक्ट पेपर का आपको सेट दिया जाएगा दोस्तों, तो अपने उत्तर पुस्तिका पर आपको अपना सेट नंबर लिखना है, स्कूल आईडी लिखनी है, क्लास संख्या लिखनी है, वो सारी चीज़ आपको लिख कर जमा करना है, ठीक है। हर छात्र को प्रत्येक विषय का अलग सेट दिया जाएगा। जी हाँ, हर छात्र को, यानी ऐसा नहीं है कि एक दो छात्रों को एक जैसा प्रश्न पेपर दिया जाएगा, नहीं, हर छात्र को अपने अलग अलग सेट दिए जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये रही टोटल नोटिफिकेशन की महत्वपूर्ण बातें दोस्तों, जो आपको जाननी बहुत ज़रूरी है और इसी आधार पर आपको लिखना है। यदि प्रोजेक्ट सबमिट करने से संबंधित, नोटिफिकेशन से संबंधित और भी कोई दोस्तों प्रश्न आपके मन में है तो उस प्रश्न को जरूर कमेंट बॉक्स में पूछिए, उसका उत्तर दिया जाएगा। प्रोजेक्ट करने से संबंधित कोई परेशानी है तो वो भी बताइए दोस्तों, उसका भी हम हल निकालेंगे। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दें, हमारे चैनल the political master को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।